मुंबई के शिवड़ी इलाके में वेयर हाउस में करोड़ों की चोरी करने वाले एक गिरोह का पर्दाफाश हुआ है। पुलिस ने उस गिरोह के सात सदस्यों को गिरफ्तार कर उनके पास 25 लाख रुपए का चोरी का माल रिकवर किया है। गौरतलब है कि शिवड़ी स्थित वेयर हाउस के एक गोदाम में 24 जून की रात में 89 लाख अठासी हजार दो सौ पैंतीस रुपए के सामान की चोरी हुई थी। यह मामला पुलिस ने अपराध क्रमांक 114 भादवी 380, चार सौ सत्तावन व चार सौ चौवन के तहत दर्ज किया था। पुलिस उपायुक्त गणेश शिंदे व सहायक पुलिस आयुक्त संजय वेरनेकर व वरिष्ठ पुलिस निरीक्षक गजानन कुन्हाड़े के मार्गदर्शन व निर्देश पर एक टीम का गठन किया गया था। इस मामले की जांच कर रहे पुलिस अधिकारी पुलिस उप निरीक्षक किरण मांढरे उनकी टीम के पास कोई सुराग न होने के बावजूद पुलिस ने अपने खबरियों के माध्यम से चोरों को ढूंढ निकाला। किरण मांढरे ने बताया कि चोरी के इस मामले में हमने व हमारी टीम के सदस्यों ने एक खबरी के माध्यम से मिली जानकारी पर साजिद मुंबई, आरिफ शेख उर्फ मुल्ला, करम हुसैन अब्दुल्ला शेख, ममता उर्फ सत्यवेल हरिजन, मोहम्मद यूसुफ मुल्ला, इरशाद खान पठान, गणेश टाल मले कावडरे व शाहरुख वसीम खान को 11 जुलाई के दिन गिरफ्तार किया है। मांढरे ने यह भी बताया कि पकड़े गए आरोपियों के पास चोरी हुए सामान में से अब तक 25 लाख का सामान रिकवरी भी किया जा चुका है। बाकी का सामान की रिकवरी व इस गिरोह में शामिल अन्य आरोपी सदस्यों को जल्द गिरफ्तार किया जाएगा। इसी प्रकार की बड़ी खबरों में बने रहने के लिए हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें।